हेलो दोस्तों, स्वागत है आपका Career Academy के यूट्यूब चैनल पर। आज हम लोग यहाँ पे हमारा जो टॉपिक है वो है उत्तराखंड का इतिहास। हम लोग उत्तराखंड के इतिहास के बारे में पढ़ेंगे। तो चलिए वीडियो को शुरू करते हैं। पहले हम देखेंगे उत्तराखंड के इतिहास को कितने चरणों में विभाजित किया गया है। तो जैसा कि आप लोगों को दिख रहा होगा यहाँ पे, तो उत्तराखंड का जो विकास है वो कितने चरणों में, चार चरणों में। पहला आपका आता है प्रागैतिहासिक काल, दूसरा आता है आधऐतिहासिक काल, तीसरा आता है ऐतिहासिक काल और चौथा आता है आधुनिक काल। तो ये चार कालों में प्रागैतिहासिक काल, आधऐतिहासिक काल, ऐतिहासिक काल और आधुनिक काल। तो एक एक करके हम इनके बारे में पढ़ते हैं और समझते हैं कि उत्तराखंड का विकास कैसे हुआ। तो पहले हम देखते हैं प्रागैतिहासिक काल। ये कहता है कि राज्य के विभिन्न स्थलों से प्राप्त होने वाले पाशापोकरण पाशापोकरण, गुफा, शैलचित्र, कंकाल, मृदभांड तथा धातु उपकरण प्रागैतिहासिक काल के मानव निवास की पुष्टि करते हैं। तो प्रागैतिहासिक जो काल है उसका पता किससे चलता है? जो मृदभांड थे, मिट्टी के बर्तन थे, कंकाल थे, शैलचित्र थे, गुफाओं से या जो धातु जिनके उपकरण का यूज करते थे, प्रयोग करते थे, उनसे प्रागैतिहासिक काल का पता चलता है। तो इनमें से कुछ है गुफाओं के बारे में, जो कुछ गुफाएं थी जिनसे हमें प्रागैतिहासिक काल का वर्णन मिलता है। तो यहाँ पे आपको इमेज दिख रही होगी, यहाँ पे एक इमेज है, इसमें कुछ आपको लाल कलर के यहाँ पे चित्र दिख रहे हैं। तो ये क्या है, ये जो पुरानी गुफाएं थी उनके अंदर कुछ चित्र पाए गए हैं, तो उनके बारे में हम लोग यहाँ पे देखेंगे। तो पहला आपकी आती है लाखू गुफा। लाखू गुफा ये 1968 में खोजे लाखू उड्यार या गुफा, जो कि अल्मोड़ा के बाड़ाछीना के पास सुयाल नदी तट पर स्थित है। तो ये जो लाखू गुफा है वो कहाँ पे है, ये कब खोजी गई थी, पहले सबसे पहले तो ये क्वेश्चन बन जाएगा कि कब खोजी गई, ये 1968 में। और इसको या तो लाखू उड्यार या लाखू गुफा कहा जाता है, जो कहाँ पे अल्मोड़ा के बाड़ेछीना के पास सुयाल नदी तट पर स्थित है। तो कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि लाखू गुफा किस नदी तट पर स्थित है, तो ये हुई सुयाल नदी तट पर स्थित है। जो मानव तथा पशुओं के चित्र प्राप्त हुए हैं, जहां से क्या हुए, मानव और पशुओं के चित्र प्राप्त हुए हैं। मानव आकृति को अकेले या समूह में नृत्य करते दिखाई दिखाया गया है। तो यहाँ पे कुछ इंपॉर्टेंट पॉइंट है, इनको याद रखना। अगर आप नोट्स बनाओगे तो नोट्स में इनको मेंशन जरूर करना कि यहाँ पे क्या हुआ है कि जो अकेले या समूह में नृत्य करते हुए मानव आकृति को यहाँ पे दिखाया गया है। और जैसा कि आप यहाँ पे देख सकते हैं ये चित्र है, ये मानव आकृतियां बनाई है, या तो अकेले बनाई है या तो समूह में नृत्य करते हुए दिखाई गई है। विभिन्न पशु पक्षियों का भी चित्रण किया गया है, चित्रों को रंगों से भी सजाया गया है। तो ये जो चित्र बनाए गए इनमें रंग भी बनाए गए हैं, लाल कलर के इनको रंगों से भी भरा गया है। अगला आता है आपका ग्वारखिया उडियार ये चमोली में है। चमोली में अलकनंदा नदी के किनारे डुगरी गांव के पास स्थित ग्वारखिया उडियार या गुफा से मानव, भेड़, बारहसिंगा, लोमड़ी आदि के रंगीन चित्र मिले। तो ये कहाँ पे ग्वारखिया गुफा? ये चमोली में पड़ती है, अलकनंदा नदी के किनारे पे डुंगरी गांव है, वहां पे स्थित है। यहाँ से क्या क्या मिला है? मानव, भेड़, बारहसिंगा, लोमड़ी के आदि के रंगीन चित्र मिले। अगर कभी क्वेश्चन आएगा कि किस गुफा से मानव, भेड़, बारहसिंगा, लोमड़ी के आदि के रंगीन चित्र प्राप्त हुए, वो हुए आपके ग्वारखिया उड्यार से। और कैसे चित्र हैं? रंगीन चित्र है। लाखों गुफा के चित्रों से अधिक चटकदार हैं। ये क्या है? लाखों गुफा के जो चित्र हैं उनसे अधिक चटकदार है, यानी कि रंगीन है। अगला यहाँ पे देखते हैं किमनी गांव। किमनी गांव चमोली के थराली के पास, ये भी कहाँ है? चमोली जनपद में थराली के पास स्थित किमनी गांव के गुफा के हल्के सफेद रंग के चित्र, हथियार एवं पशु के शैल चित्र मिले। यहाँ से क्या मिले? पशु के शैल चित्र मिले। और ये किस रंग के हैं? हल्के सफेद रंग के। नेक्स्ट आपका मलारी गांव, चमोली जिले के सुदूर तिब्बती सीमा से सटे, ये भी चमोली जिले में ही है। मलारी गांव में गढ़वाल विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने सन 2002 में हजार वर्ष हजारों वर्ष पुराना नर कंकाल, मिट्टी के बर्तन, जानवरों के अंग और 5.2 किलो का एक सोने का मुखावरण यानी कि मुखौटा जो मुकुट था आदि अवशेष मिले हैं। तो ये कहाँ पाया गया था? ये मलारी गांव जो चमोली जनपद में पड़ता है, चमोली जिले में पड़ता है। और यहाँ पे जब गढ़वाल विश्वविद्यालय के शोधकर्ताओं ने यहाँ पे रिसर्च किया था तो सन 2002 में यहाँ पे एक नरकंकाल पाया गया था, मिट्टी के बर्तन मिले थे, जानवरों के अंग थे और 5.2 किलो का एक मुकुट यहाँ से प्राप्त हुआ था सोने का। अगला आपका लुएथाप। लुएथाप अल्मोड़ा के लुएथाप से प्राप्त शैलचित्र में मानव को शिकार करते तथा हाथों में हाथ डालकर नृत्य करके दिखाया गया है। जो लुएथाप है ये कहाँ पड़ता है? अल्मोड़ा जनपद में एक गुफा पड़ती है जहाँ पे मानव को शिकार करते हुए दिखाया गया है और हाथों में हाथ डालते हुए नृत्य करके करते हुए दिखाया गया है। अगर क्वेश्चन आता है कि किस गुफा से मानव को शिकार करते हुए चित्रित किया गया है तो आपकी हो जाएगी लुएथाप। नेक्स्ट आपकी आती है हुडली। उत्तरकाशी के हुडली से प्राप्त है। उत्तरकाशी जनपद में हुडली से प्राप्त शैल चित्रों में नीले रंग का प्रयोग किया गया है। अब यहाँ पे एक अलग सा यहाँ पे कलर आपको देखने को मिला है। तो अगर क्वेश्चन आपका पूछा जाता है कि नीले रंग का प्रयोग किस गुफा से प्राप्त हुआ है, किन शैल चित्रों में प्राप्त हुआ है, किस गुफा के शैल चित्रों में मिला है, तो वो हो जाएगा आपका हुडली। ये कहाँ है आपकी? उत्तरकाशी के हुडली से प्राप्त। नेक्स्ट आपका पेटसाल। अल्मोड़ा के पेटसाल वो पूनाकोट गांव के बीच स्थित कफरकोट से प्राप्त नृत्यरत मानव आकृतियां कत्थई रंग के रंग हैं। तो ये जो आपकी पेटसाल है ये अल्मोड़ा जनपद में पड़ता है और यहाँ पे क्या मिला है? कत्थई रंग का प्रयोग यहाँ पे किया गया है शैल चित्रों में। अगला आपका फलसीमा। अल्मोड़ा के फलसीमा से योग तथा नृत्य मुद्रा वाली मानव आकृतियां मिली हैं। अगला आता है आपका रामगंगा घाटी। रामगंगा घाटी से पाषाणकालीन शवगार व कप मार्क्स मिले हैं। तो अगर क्वेश्चन आता है तो कप मार्क कहाँ से मिले हैं, वो है रामगंगा घाटी से। अगला आता है आपका बनकोट। पिथौरागढ़ के बनकोट क्षेत्र से आठ ताम्र मानव आकृतियां मिली हैं। जो पिथौरागढ़ में है ये बनकोट गुफा, तो यहाँ से क्या मिली है, आठ ताम्र मानव आकृतियां मिली हैं। तो क्वेश्चन कभी आ जाता है आठ ताम्र मानव आकृतियां किस गुफा से मिली हैं, तो हो जाएगी आपकी बनकोट। तो हमने यहाँ पे देखा प्रागैतिहासिक काल के बारे में, हमने यहाँ पे गुफाओं के बारे में पढ़ा। विभिन्न प्रकार की यहाँ पे गुफाएं पाई जाती हैं, उनके अंदर किसी में नीले रंग के चित्र शैल चित्र है, किसी में लाल रंग के शैल चित्र है और कहीं से सोने के का मुकुट मिला है। तो ये सब चीज़ें प्रागैतिहासिक काल का वर्णन करते हैं कि बहुत समय पहले यहाँ पे मनुष्यों का निवास रहा होगा, उन्होंने गुफाओं में निवास करना शुरू किया होगा। क्योंकि देखो, देख के कोई साक्ष्य तो है नहीं किसी ने देखा हो कि मनुष्य यहाँ रहता था। जो हमें जो हमारे खोज करता थे उन्होंने गुफाओं की खोज की, उन, उनको जमीन के अंदर से कुछ कंकाल, नर कंकाल मिले, कुछ चित्र मिले, कुछ शैल चित्र मिले, कुछ मृद भांड मिले, बर्तन मिले मिट्टी के। तो उनसे ही यहाँ पे अनुमान लगाया गया कि एक प्रागैतिहासिक काल रहा होगा जहाँ पे मनुष्य को थोड़ा बहुत चित्रकारी वो यहाँ पे निवास करता था और उन्होंने धीरे धीरे वहाँ से विकसित होना शुरू किया। तो ये इतिहास क्रम का, उत्तराखंड के इतिहास क्रम का पहला काल था प्रागैतिहासिक काल, जहाँ पे मनुष्य को गुफाओं में निवास करते हुए यहाँ पे पाया गया है। क्योंकि यहाँ से जो शैल चित्र वगैरह मिले हैं उनके साक्ष्य यहाँ पे जो मिले हैं उनसे यहाँ पे ये प्रमाण मिलता है कि मनुष्य पहले गुफाओं में निवास करता होगा। तो नेक्स्ट हमारा आता है आधऐतिहासिक काल। जो इसका प्रमाण मिलता है, इसका प्रमाण हमें धर्म ग्रंथों से मिलता है। तो पहला जो प्रागैतिहासिक काल था उसका प्रमाण तो हमें गुफाओं से, शैल चित्रों से मिलता था। तो अब जो आधऐतिहासिक काल है उसका प्रमाण किससे मिलता है, धर्म ग्रंथों से। इसमें पढ़ लेते हैं इसके बारे में। पुरातात्विक साक्ष्यों की कमी के कारण राज्य के आध ऐतिहासिक के प्रमुख स्रोत धर्म ग्रंथ है। जो साक्ष्य की कमी के कारण इसके जो स्रोत है वो क्या है, धर्म ग्रंथ है। तो इसी कारण इस काल को पौराणिक काल भी कहा जाता है। तो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन याद रखने वाला पॉइंट ये है कि पौराणिक काल किसे कहा जाता है, ये आध ऐतिहासिक काल को ही पौराणिक काल कहा जाता है। इस काल के महत्वपूर्ण तथ्य अधोलिखित हैं। इस काल का विस्तार चतुर्थ शताब्दी के ऐतिहासिक काल तक माना गया है। इसका विस्तार कब तक माना गया है, चतुर्थ शताब्दी के ऐतिहासिक काल तक, जहाँ से ऐतिहासिक काल शुरू हुआ तब तक का यहाँ पे आध ऐतिहासिक काल का विस्तार माना गया है। इस युग इस युग के लोग लौह, ताम्र धातु, कृषि, पशुपालन तथा ग्रामीण नगरीय सभ्यता से परिचित होने के साक्ष्य मिलते हैं। जो इस समय के लोग थे उनको लौह धातु, ताम्र धातु का ज्ञान था, कृषि, पशुपालन का ज्ञान था, ग्रामीण नगरीय सभ्यता यहाँ पे प्रचलित हो गई थी, उस सब के यहाँ पे साक्ष्य मिलते हैं।
अगला, उत्तराखंड का प्रथम उल्लेख हमें ऋग्वेद से प्राप्त होता है। तो अगर क्वेश्चन आता है कि उत्तराखंड का प्रथम साक्ष्य हमें कहाँ से मिलता है, ये मिलता है हमें ऋग्वेद से। ऋग्वेद, चार वेद होते हैं, ऋग्वेद, यजुर्वेद, सामवेद, अथर्ववेद। तो किससे मिलता है? ऋग्वेद से मिलता है उत्तराखंड का, जिसमें इस क्षेत्र को देवभूमि या मनीषियों की पूर्ण भूमि कहा गया है। जो ऋषि मुनियों की पूर्ण भूमि से कहा गया और देवभूमि, इसलिए क्या कहते हैं, देवभूमि उत्तराखंड बोला जाता है, देवभूमि उत्तराखंड। ये साक्ष्य कहाँ, ये किसमें वर्णित है? ये आपका ऋग्वेद में। वेदों के अलावा इसका उल्लेख उपनिषदों, ब्राह्मण ग्रंथों, पुराणों, रामायण तथा महाभारत आदि धार्मिक ग्रंथों से भी प्राप्त होता है। जो उत्तराखंड का उल्लेख कहाँ कहाँ मिला है आपको? उपनिषदों में मिला है, ब्राह्मण ग्रंथों में मिला है, पुराणों में मिला है, रामायण तथा महाभारत आदि में मिला है। इन ग्रंथों से इस क्षेत्र को पूर्ण भूमि, ऋषि भूमि, पवित्र क्षेत्र कहा गया है। अगर कभी क्वेश्चन आता है कि महाभारत में उत्तराखंड को किस नाम से जाना गया है, तो पूर्ण भूमि, ऋषि भूमि तथा पवित्र भूमि क्षेत्र इसको कहा जाता था। नेक्स्ट पॉइंट, स्कंद पुराण में पांच हिमालयी खंडों नेपाल, मानस खंड, केदार खंड, जालंधर एवं कश्मीर। देखो पांच हिमालयी खंड है, एक नेपाल खंड आता है, मानस खंड आता है, केदार खंड, जालंधर एवं कश्मीर उल्लेख है। इनमें से दो खंड मानस खंड और केदार खंड वर्तमान में उत्तराखंड राज्य में। जो मानस खंड है, मानस खंड ये तो आपका क्या होता है, ये आपका आता है कुमाऊं वाला एरिया, कुमाऊं अभी हम देखेंगे इसके बारे में। और जो केदार खंड है, केदार खंड यह आता आपका गढ़वाल वाले एरिया को केदारखंड कहा जाता है। तो सबके बारे में अभी हम देखेंगे यहाँ पे। उपरोक्त पुराणों में माया क्षेत्र हरिद्वार से हिमालय तक के विस्तृत क्षेत्र को केदारखंड गढ़वाल क्षेत्र कहा जाता है। तो माया क्षेत्र, यह हरिद्वार का ही नाम है, माया क्षेत्र, हरिद्वार से हिमालय तक के क्षेत्र को क्या बोला जाता है, केदारखंड, जो क्या है आजकल गढ़वाल क्षेत्र के नाम से आजकल प्रसिद्ध है। तथा नंदा देवी पर्वत से कालागिरी तक के क्षेत्र को मानसखंड वर्तमान में कुमाऊं कहा जाता है। नंदा देवी पर्वत इन दोनों खंडों को विभाजन रेखा पर स्थित है। जो नंदा देवी पर्वत है ये कहाँ पे है, गढ़वाल और कुमाऊं के विभाजन रेखा पर स्थित है। तो क्वेश्चन ये भी कभी-कभी बन जाता है कि गढ़वाल और कुमाऊं को कौन सा पर्वत विभाजित करता है, ये आपका नंदा देवी पर्वत। देखो छोटे-छोटे क्वेश्चन ही बनते हैं जब जब आप डीप स्टडी करते हो तो उनसे छोटे-छोटे क्वेश्चन इसी तरह के बनते हैं कि अगर यहाँ से अगर आपने डीप स्टडी की होगी तो आपको समझ आ जाएगा कि जो नंदा देवी पर्वत है वो इन दोनों खंडों को यानी कि मानस खंड और केदार खंड को विभाजित करता है।
आगे देखते हैं, पुराणों में मानसखंड और केदारखंड के संयुक्त क्षेत्र को, पहले इनका संयुक्त क्षेत्र नाम था, तो उसको किस नाम से जाना जाता था? उत्तरखंड, ब्रह्मपुर एवं खसदेश आदि नामों से संबोधित किया जाता था। देखो एक तो मानसखंड हो गया कुमाऊं वाला क्षेत्र, एक हो गया केदारखंड गढ़वाल वाला क्षेत्र। अगर दोनों को एक नाम से पहले जब जाना जाता था तो उसे क्या बोलते थे? उत्तरखंड कहा जाता था या ब्रह्मपुर कहा जाता था या खसदेश कहा जाता था। तो ये तीनों नाम याद रखना, कभी क्वेश्चन में घूम के अगर पॉइंट आएगा तो आप इसका आंसर कर पाओगे। नेक्स्ट है, बौद्ध साहित्य के पाली भाषा वाले ग्रंथ में उत्तराखंड क्षेत्र के लिए हिमवंत शब्द प्रयुक्त किया गया है। जो बौद्ध साहित्य में पाली भाषा के ग्रंथ में उत्तराखंड को किस शब्द से संबोधित किया गया है? ये आपका हिमवंत। आप देखते हैं गढ़वाल क्षेत्र, पहले इस क्षेत्र को बद्रिकाश्रम क्षेत्र, तपोभूमि, स्वर्ग भूमि, महाभारत और पुराणों में एवं केदारखंड नामों से जाना जाता था। जो गढ़वाल वाला क्षेत्र था उसको पहले किस नाम से जाना जाता था? एक तो आपका था बद्रिकाश्रम क्षेत्र, दूसरा था तपोभूमि, स्वर्ण भूमि और केदारखंड आदि नामों से जाना जाता था। लेकिन कालांतर में 1515 ईस्वी के आसपास इस क्षेत्र में <clears throat> इस क्षेत्र के बावन गढ़ों यानी कि पहाड़ी किलों को पवार शासक अजयपाल द्वारा विजय कर लेने के कारण गढ़वाल नाम प्रयुक्त होने लगा। तो 1515 ईस्वी तक क्या था, ये <clears throat> या तो केदारखंड नाम से जाना जाता था या स्वर्ग भूमि कहा जाता था या बद्रिकाश्रम बोला जाता था या तपोभूमि। जो उसके पुराने जो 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 चीज़ें फेमस होते गई वहाँ पे लोग, उनके नाम पे यहाँ पे धीरे धीरे नाम पड़ता गया। अब यहाँ पे क्या हुआ, जैसे 1515 में अभी हम जब हम इनके बारे में पढ़ेंगे, चंद्र पवार वंश ये सब देखेंगे, तो यहाँ पे एक पवार राजा थे अजयपाल, उन्होंने यहाँ पे बावन गढ़ों पर विजय हासिल की थी। बावन गढ़ों को जीता था। बावन गढ़ जीतने के कारण इस ना इस जगह का नाम क्या हो गया, गढ़वाल नाम से प्रसिद्ध हो, हो चुका था उस टाइम पे 1515 ईस्वी में। तो अगर क्वेश्चन आता है गढ़वाल नाम किन किसकी वजह से प्रसिद्ध हुआ था, वो थे अजयपाल, पवार राजा अजयपाल। गढ़ों का निर्माण इस क्षेत्र की बहुत प्राचीन विशेषता रही है। ऋग्वेद में वर्णित है कि इस क्षेत्र के असुर राजा संबर के सौ गणों को देवराज इंद्र और सुदास ने नष्ट कर दिया था। तो यहाँ पे कुछ मान्यताएं भी हैं। बोला जाता है कि जो असुर राजा संबर था उसके सौ गणों को देवराज इंद्र ने और सुदास ने नष्ट कर दिया था। यहाँ पे एक पॉइंट है, और यहाँ के अलकापुरी यानी कुबेर की राजधानी नामक स्थान को, यहाँ पे जो अलकापुरी है उस नामक स्थान को मनुष्यों के आदि पूर्वज मनु का निवास स्थान कहा जाता है। जो मनुष्यों के आदि पूर्वज किसे कहा जाता है? ऋषि मनु को कहा जाता है। तो उनका निवास स्थान भी इस एरिया को अलकापुरी को माना जाता है। आगे देखते हैं, ब्रह्मा के मानस पुत्रों दक्ष, मरीचि, पुलस्त्य, पुलह और ऋतु और अत्रि का निवास स्थान गढ़वाल ही था। तो कहा जाता है कि जो ब्रह्मा के मानस पुत्र थे दक्ष, मरीचि, पुलस्त्य, पुलह, ऋतु और अत्रि का निवास स्थान भी गढ़वाल ही माना जाता है। नेक्स्ट पॉइंट देखते हैं। गढ़वाल क्षेत्र के देवप्रयाग की सतोन्यू पट्टी में सीता जी पृथ्वी पर समाई थी। तो ये कहा जाता है कि जब गढ़वाल के जो देवप्रयाग की सतोन्यू पट्टी है वहाँ पे सीता जी ने धरती में अपना धरती में समा गई थी वहाँ पे। इसी कारण यहाँ मंसार में, यहाँ जो मंसार है, मंसार में प्रतिवर्ष मेला लगता है। तो यहाँ पे सीता जी ने धरती में यहाँ पे समा गई थी और इसी के कारण यहाँ पे हर साल मंसार जो इलाका है उसमें मेला लगाया जाता है। देवप्रयाग में भगवान राम का एक मंदिर है और ऐसी मान्यता है कि भगवान राम ने अंतिम समय में यहाँ पर तपस्या की थी। तो कहा जाता है कि देवप्रयाग में जब भगवान राम का अंतिम समय आया था उन्होंने यहाँ पे तपस्या की थी और अपने शरीर को त्याग दिया था। टिहरी गढ़वाल जिले में लक्ष्मण जी ने जिस स्थान पर तपस्या किया था उसे तपोवन कहा जाता है। तो जहाँ पर लक्ष्मण जी ने तपस्या की थी उसको तपोवन कहा जाता है। इसलिए प्राचीन नाम अभी हमने यहाँ पे देखा था तो गढ़वाल क्षेत्र से इस क्षेत्र को पहले तपोभूमि भी कहा जाता था, क्योंकि यहाँ से तपो तपोवन से कहीं ना कहीं तपोभूमि नाम आया था। तो तपोवन उसे तपोवन कहा जाता है उस स्थान को। जो तपोवन गढ़वाल में प्रसिद्ध है वो किस लिए प्रसिद्ध है? क्योंकि टिहरी गढ़वाल जिले में लक्ष्मण जी ने इस स्थान पर क्या किया था, तपस्या की थी, इसलिए इसे तपोवन कहा जाता है। रामायणकालीन बाणासुर का भी राज्य इसी गढ़वाल क्षेत्र में था और इसकी राजधानी ज्योतिषपुर या जोशीमठ थी। तो माना जाता है कि जो बाणासुर थे उनकी भी यहाँ पे राजधानी थी, जिसे ज्योतिषपुर उस टाइम पे कहा जाता था। धीरे धीरे वो जोशीमठ नाम में परिवर्तित हो गया। आगे देखते हैं, पांडवों के इस क्षेत्र में आने का उल्लेख है। तो माना जाता है कि पांडव भी यहाँ पे आए थे गढ़वाल वाले क्षेत्र में। मान्यता है कि कुंती और द्रौपदी सहित पांडव यहीं से स्वर्गलोक गए थे। जो पांडवों की जो कहानी हम महाभारत वगैरह में पढ़ते हैं, तो जो स्वर्ग के लिए जब पांडवों ने प्रस्थान किया था तो माना जाता है कि गढ़वाल से ही इन्होंने स्वर्ग के लिए यहाँ पे स्वर्गालोक गए थे। महाभारत के वन पर्व के अनुसार उस समय इस क्षेत्र में पुलिंद यानी कि कुणिंद एवं किरात जातियों का आधिपत्य था। उस समय माना जाता है कि यहाँ पे जिनका जो अधिकार था वो किनका था, कुणिंद और किरात जातियों का था। पुलिंद राजा सुबाहु की राजधानी श्रीनगर थी। सुबाहु का वर्णन आपका महाभारत में भी है। इसने पांडवों की ओर से युद्ध में भाग लिया था। तो जो सुबाहु थे उन्होंने पांडवों की ओर से युद्ध में भाग लिया था और कहा जाता है कि इनकी राजधानी श्रीनगर गढ़वाल ही थी। तो क्वेश्चन कभी-कभी बहुत बार बनता है ये कि सुबाहु कौन थे और उनकी राजधानी कहाँ थी। तो सुबाहु जिन्होंने पांडवों की तरफ से युद्ध में भाग लिया था और उनकी राजधानी श्रीनगर थी।
सुबाहु के बाद राजा विराट का उल्लेख है, जिसकी राजधानी जौनसार के पास विराटगढ़ी थी। इसकी पुत्री से अभिमन्यु का विवाह हुआ था। तो यहाँ से भी एक क्वेश्चन बन सकता है। आगे देखते हैं, प्राचीन काल में इस क्षेत्र में बद्रिकाश्रम और कण्वाश्रम नाम नामक दो प्रसिद्ध विद्यापीठ थे। जो प्राचीन काल में थे गढ़वाल क्षेत्र में क्या था, बद्रिकाश्रम और कण्वाश्रम, ये यहाँ पे दो प्रसिद्ध विद्यापीठ थे, दो प्रसिद्ध गुरुकुल थे, पाठशालाएं थी। इनमें से कण्वाश्रम दुष्यंत और शकुंतला के प्रेम प्रसंग के कारण विशेष रूप से प्रसिद्ध है। आपने पढ़ा होगा प्राचीन, अगर आपने कुछ सीरियल्स देखे होंगे, अब तो आध्यात्मिक किताबें हैं तो वैसे भी कोई न्यू जनरेशन में कोई पढ़ता नहीं है, पढ़नी चाहिए, हमें पता होना चाहिए कि हमारा हिस्ट्री क्या थी, उसके बारे में हमें जानना चाहिए। अगर नहीं भी किया है तो कभी ना कभी सीरियल देखा होगा। अब तो सीरियल भी डिफरेंट आते हैं, जब तक डी डी वन आता था, दूरदर्शन आता था, तो उसमें ये सब सीरियल दिखाई देते थे। अब तो मल्टीपल और चॉइस है, प्लस यूट्यूब है, प्लस अब और चीज़ें आ गई नेटफ्लिक्स वगैरह, तो अब आदमी इतना ध्यान उन चीज़ों में देता नहीं है, क्योंकि अब लोग आश्रम वेब सीरीज ज़्यादा पसंद करते हैं एज़ कंपेयर टू भगवत गीता। खैर वो अलग चीज़ है, लेकिन अगर कभी मौका मिले ना पढ़ने का ना मिले तो देखने का ज़रूर देखें। बहुत अच्छी स्टोरीज होती थी पुराने टाइम की भी। तो यहाँ पे क्या था, जो आपका कण्वाश्रम था वो दुष्यंत और शकुंतला प्रेम प्रसंग के लिए विशेष रूप से प्रसिद्ध था। इसी आश्रम में चक्रवर्ती सम्राट भरत का जन्म हुआ था। अब कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि भरत, जिनके नाम पे भारत, भारतवर्ष का नाम पड़ा, तो भरत इनका जन्म भी कहाँ हुआ था? कण्वाश्रम यानी कि गढ़वाल में, जिनके नाम पर अपने देश का नाम पड़ा है। तो अगर क्वेश्चन आता है भरत का जन्म कहाँ हुआ, वो हुआ था कण्वाश्रम। कण्वाश्रम कहाँ पे है? वो है गढ़वाल में। नेक्स्ट है, महाकवि कालिदास ने अपने महाकाव्य अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना मालिनी न, मालिनी नदी के तट पर स्थित इसी कण्वाश्रम में की थी। तो एक और इम्पोर्टेंट यहाँ पे क्वेश्चन बन जाता है, जो महाकवि कालिदास थे उन्होंने अपना महाकाव्य अभिज्ञान शाकुंतलम की रचना कहाँ की थी? वो की थी कण्वाश्रम। और किस नदी के तट पर की थी अगर आएगा तो वो हो गया मालिनी नदी। वर्तमान में इस स्थान को चौका घाट कहा जाता है, जो कि कण्वाश्रम वाला स्थान है, वर्तमान में इसे क्या बोला जाता है? चौका घाट कहा जाता है। इस स्थान पे माना जाता है कि नाग जाति के लोगों के निवास करने के प्रमाण मिलते हैं। जो नाग जाति थी उनके निवास का प्रमाण भी यहाँ पे पाए जाते हैं। उपरोक्त नाग मंदिरों में प्रसिद्ध मंदिर पिथौरागढ़ का बी नाग या बेनी नाग है, जिसे बेरी नाग कहा जाता है, बेरी नाग। तो ये पिथौरागढ़ का प्रसिद्ध मंदिर माना जाता है नाग मंदिरों में से बेरी नाग। तो अगला है कुछ यहाँ पे प्रमुख लेख हैं जो कहाँ कहाँ पाए गए उनका वर्णन यहाँ पे किया गया है। सबसे पहले हम देख लेते हैं काल आ, अशोक ने एक अभिलेख अपने राज्य के उत्तरी सीमा दो सौ सत्तावन ईस्वी पूर्व में कालसी यानी कि देहरादून के उत्तर ट्रोन्स एवं यमुना के संगम पर स्थापित किया था। यह लेख प्राकृत भाषा व ब्राह्मी लिपि में है। इस अभिलेख में अशोक ने यह घोषणा की थी कि उसने राज्य में हर स्थान पर मनुष्य एवं पशु की चिकित्सा की व्यवस्था दी है। इसमें लोगों से हिंसा को त्यागने तथा अहिंसा को अपनाने की बात कही गई थी। जो अशोक का अभिलेख मिला था, कालसी नदी अशोक का अभिलेख, उसमें जो वो अभिलेख था उसमें क्या क्या वर्णित था, इसमें बोला गया था कि लोगों से हिंसा को त्यागना, अहिंसा को अपनाना और यहाँ पे पशुओं और मनुष्यों के चिकित्सा की व्यवस्था वगैरह सारा उसमें वर्णित किया गया था। कालसी अभिलेख में यहाँ के निवासियों के लिए पुलिंद तथा इस क्षेत्र के लिए उपरांत शब्द प्रयुक्त किया गया था। देहरादून के जौनसार बाबर स्थित लाखामंडल से राजकुमारी ईश्वरा का शिलालेख प्राप्त हुआ है। इस शिलालेख के अनुसार यमुना उपत्यका में यादवों का राज्य था। तो कभी-कभी क्वेश्चन आ जाता है कि यादवों का राज्य किस अभिलेख से वर्णित है, तो ये था आपका लाखामंडल से राजकुमारी ईश्वरा का जो अभिलेख था उसमें इसका वर्णन किया गया है। गोपेश्वर, कालीमठ, केदारनाथ तथा नाला के लेख मंदिर की दीवारों पर उत्कीर्ण है। देवप्रयाग, वामन गुहा तथा कल्पनाथ में गुफाओं के अंदर दीवारों पर लेख मिलते हैं। जो देवप्रयाग में वामन गुहा है, वामन गुफा तथा कल्पनाथ में गुफाओं के अंदर दीवारों पर ये लेख मिलते हैं। नैनीताल व बाडवाला यानी कि देहरादून से ईंटों पर उत्कीर्ण लेख मिलते हैं। जो ईंटों पर लेख मिलते हैं, कभी-कभी क्वेश्चन आता है कि ईंटों पर लेख कहाँ से प्राप्त हुए थे, ये ये हुए थे आपके नैनीताल तथा बाडवाला देहरादून से, नैनीताल और देहरादून। जो ईंटों पर लेख थे कहाँ से प्राप्त हुए, नैनीताल और देहरादून। तो देखो छोटे-छोटे बहुत सारे ऐसे क्वेश्चन बन जाते हैं जो पेपर में आते हैं, बट हम लोग क्या करते हैं हिस्ट्री वाइज यहाँ पे देखते हैं तो उसमें हम उतने हम नोट्स बना नहीं पाते। तो यहाँ पे पॉइंट टू पॉइंट मैंने बहुत अच्छे से आपको यहाँ पे एक्सप्लेन किया पॉइंट टू पॉइंट, ताकि आप यहाँ से अपने नोट्स बहुत इजीली बना सकते हो। अगला, देवलगढ़ तथा कोलसारी से प्राप्त मूर्ति पीठिका लेख है। मूर्ति पीठिका लेख कहाँ से मिली? देवलगढ़ तथा कोलसारी से। अगला लेख देखते हैं, गोपेश्वर तथा बाराहाट से त्रिशूल लेख मिले। अब क्वेश्चन अगर आ गया आपके सामने कि त्रिशूल लेख कहाँ से प्राप्त हुए थे, तो आप आराम से आंसर कर सकते हो कि गोपेश्वर तथा बाड़ाहाट से। इस क्षेत्र में प्राचीन प्राचीनकालीन लेखकों में पल्लिका यानी कि छोटे ग्राम, ग्राम, पट्टी तथा परगना नामक इकाइयों के अलावा जो क्या होते थे यहाँ पे पल्लिका, छोटे गांव जो होते थे, पल्लिका ग्राम होता था, पट्टी होती थी, पट्टी तो अभी भी होती है, परगनाएं होती थी नामक इकाइयां के अलावा महत्तम यानी कि ग्राम, ग्राम को क्या कहते थे, ग्राम शासक को महत्तम, सेवक जो होता है उसे भृत्य और द्वार रक्षक उसे प्रतिहार रक्षक को गोप्त और गढ़ रक्षक को कोटपाल, सेना नायक को बलाध्यक्ष और महादंडनायक को प्रसेनापति, प्रमुख सेनापति और अक्षय पटलिक को लेखा प्रहरी और कुलचारी को तहसीलदार आदि पदाधिकारियों का उल्लेख मिलता है। तो कभी-कभी अगर क्वेश्चन आएगा कि आधऐतिहासिक काल में, और जैसे आपको बोल दिया कि तहसीलदार को किस नाम से जाना जाता था, वो हो जाएगा आपका कुलचारिक, तो कुलचारिक हो जाएगा। और सेना नायक जो था उसको बलाध्यक्ष नाम आदि से जाना जाता है। ये नाम हम बाद में सुनेंगे जब हम चंद पवार की ये हिस्ट्री पढ़ेंगे, जब हम कार्तिकेयपुर से हिस्ट्री को स्टार्ट करते हुए आएंगे और हम कुड़िंद वंश से लेके जब हम गोरखा तक जाएंगे तो उन बीच में हम लोग इन नामों को कहीं ना कहीं फिर से इनका वर्णन हम लोग जानेंगे। तो आज का ये जो चैप्टर था ये बेसिकली ऐतिहासिक काल, प्रागैतिहासिक काल तथा आधऐतिहासिक काल के बारे में था, जिनका कोई साक्ष्य है नहीं। प्रागैतिहासिक का वर्णन आपको मृद भांडों से मिला है, गुफाओं से मिला है, शैल चित्रों से मिला है, और जो आपका आधऐतिहासिक काल था उनका वर्णन ये धार्मिक ग्रंथों से मिला है। जो हम ये धार्मिक ग्रंथों के बारे में पढ़ रहे थे तो उनसे इसका वर्णन मिला है। तो आज हमने यहाँ पे प्रागैतिहासिक काल कवर किया, आधऐतिहासिक काल कवर किया। तो यहाँ पे आप लोग इसको देखना, इसमें से पॉइंट टू पॉइंट है, आप इसमें से इंपॉर्टेंट नोट्स बना लेना। मैंने उनको मेंशन भी किया हुआ है, जो क्वेश्चन बन सकते हैं मैंने उनको रिपीट कर रखा है वहाँ पे, तो आप अपने इसमें नोट्स बनाना। और आगे हम देखेंगे फिर आपका आएगा ऐतिहासिक काल और आधुनिक काल, तो फिर हम यहाँ पे राजाओं के बारे में भी वर्णन करेंगे। तो आज की वीडियो में इतना ही, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए thank you so much, have a nice day, take care.